जय श्री राम। कीर्ति नहीं मिल पाती, लेकिन जिसका शुक्र मजबूत होता है वो लोग अक्सर कीर्ति और यश प्राप्त करते हैं और बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं जीवन के किसी भी क्षेत्र में। जीवन के किसी भी मोड़ पर वो व्यक्ति कहीं ना कहीं बाकी लोगों से खुद को आगे रख पाते हैं, क्योंकि फाइनेंशियली स्ट्रांग होते हैं ऐसे लोग। इसलिए कहते हैं कि जिसका शुक्र अच्छा उसका जीवन अच्छा। जीवन में बहुत सारे ऐसे उपाय हैं जिनको करके हम अपने शुक्र ग्रह को मजबूत कर सकते हैं। और कौन नहीं चाहता कि आपके जीवन में यश हो, समृद्धि हो, पैसा हो, फाइनेंशियली आप बहुत स्ट्रांग हो, हर कोई चाहता है। लेकिन फिर भी अगर आप धन, वैभव और सुख समृद्धि पाने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपकी कुंडली में शुक्र का दूषित होना, कमजोर होना, पीड़ित होना भी एक कारण हो सकता है। और आज उन्हीं कारणों पर हम चर्चा करेंगे। मैं Dr Ankit Tyagi, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and Vaastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके इस अपने बेहद खास कार्यक्रम भाग्य दर्पण उम्मीद के किरण में। जीवन में हर कोई मेहनत करता है, लेकिन कभी-कभी कई बार मेहनत ही काफी नहीं होती है, बल्कि कुंडली में शुक्र ग्रह की स्थिति भी मजबूत होनी जरूरी है। शुक्र ग्रह अगर अशुभ फल दे तो व्यक्ति को पैसे, विवाह, बिजनेस, मान सम्मान, यश, इन सबसे संबंधित परेशानियों का सामना करना ही पड़ता है, इन सब समस्याओं का सामना करना ही पड़ता है। लेकिन अगर व्यक्ति की कुंडली में शुक्र मजबूत स्थिति में हो तो वह व्यक्ति राजा जैसी जिंदगी जीता है। किसी चीज की कमी उसके पास, किसी संसाधन की कमी, किसी भौतिक सुख सुविधाओं की कमी उसके पास नहीं रहती है। आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह को मजबूत करने के आज हम कुछ उपाय बताने जा रहे हैं, जो राशि अनुसार उपाय हैं कि कौन से राशि वाले क्या उपाय करें, कैसे आप अपने शुक्र ग्रह को मजबूत कर सकते हैं। शुरुआत करेंगे मेष राशि से लेकर मीन राशि तक, सभी बारह राशियों की बात इस वीडियो में होगी। मेष राशि वाले, अगर आपका शुक्र कमजोर है, अगर शुक्र ग्रह आपको अच्छे फल नहीं दे रहा है, आपकी कुंडली में शुक्र पीड़ित अवस्था में है, तो आप अपने पार्टनर को या अपने फ्रेंड्स को परफ्यूम या इत्र गिफ्ट करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आप उनको कोई अच्छा सा शेविंग किट भी गिफ्ट कर सकते हैं, आप उनको कोई अच्छे से लग्जरी आइटम्स जैसे ज्वेलरी भी गिफ्ट कर सकते हैं, तो उससे भी शुक्र ग्रह मजबूत होता है। आप अपनी पत्नी को ज्वेलरी गिफ्ट करें, उससे भी आपका शुक्र ग्रह मजबूत होता है। वृषभ राशि, अपनी रिंग फिंगर में एक डायमंड या फिर एक ओपल की रिंग धारण कर लें, लेकिन बिना ज्योतिषी सलाह के न करें, तो उससे आपका शुक्र जरूर स्ट्रांग होता है। मिथुन राशि, छोटी छोटी कन्याओं को, जो 12 साल से कम उम्र की कन्याएं हैं, छोटी छोटी कन्याएं हैं, गरीब कन्याओं को कोई भी मिठाई, जैसे सफेद रंग की मिठाई अगर हो, जैसे खीर हो सकती है, बर्फी हो सकती है, या फिर खाने की कोई भी सफेद चीज जैसे दूध, दही, चावल, घी, आटा, पनीर, कोई भी खाने का सामान जो सफेद रंग का हो, शुक्रवार के दिन छोटी छोटी गरीब कन्याओं को दान करना शुरू करें तो आपके शुक्र आपको शुभ फल देना शुरू कर देंगे। कर्क राशि, अपनी मां और अपनी बड़ी बहनों के पैर छूकर आशीर्वाद लेना शुरू कर दें और मुमकिन हो तो उन्हें कुछ तोहफा भी कभी-कभी दे दिया करें शुक्रवार के दिन, तो बहुत जल्दी आपका शुक्र आपको अच्छे फल यानी शुभ फल देना शुरू कर देता है। सिंह राशि, अपने से बड़ी महिलाओं और अपने कार्यक्षेत्र में अपनी महिला कर्मियों की इज्जत करें। अपना कार्यक्षेत्र खूबसूरत रखें, व्यवस्थित रखें, साफ रखें, तो आपका शुक्र आपको अच्छे फल देना जरूर शुरू कर देगा। कन्या राशि, प्रतिदिन 108 बार शुक्र के बीज मंत्र का ध्यान करें। ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः। मैं फिर से बोल रहा हूं, ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः, ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः। इस मंत्र का जाप कम से कम 108 बार रोजाना करें और अगर स्फटिक की माला से करेंगे तो और बेहतर होगा। कमलगट्टे की माला भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपका शुक्र आपको अच्छे फल जरूर देगा। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक विशेष रूप से स्फटिक की एक माला अपने गले में धारण करके रखें तो उनको शुक्र के बहुत अच्छे परिणाम मिलते हैं, बहुत अच्छे परिणाम सामने आते हैं। वृश्चिक राशि, अपने पार्टनर का सम्मान करना शुरू करें, अपने दोस्तों का सम्मान करना शुरू करें, अपने सहकर्मियों का सम्मान करना शुरू करें और कभी अगर संभव हो तो अपने पार्टनर को एक फूल तोहफे में दिया करें, एक फूल उनको गिफ्ट में दिया करें, तो कहीं ना कहीं आपका शुक्र आपको अच्छे फल देने शुरू कर देगा। धनु राशि, अपने आसपास सभी महिलाओं की इज्जत करना शुरू करें, उनका आशीर्वाद लें जो आपसे बड़ी महिलाएं हैं। और अगर किसी से आपने कोई प्रॉमिस किया है, कोई भी महिला, चाहे वो आपके घर की कोई महिला हो, चाहे आपके साथ काम करने वाले लोग हों, अगर आपने किसी को कोई प्रॉमिस किया है तो उसको जरूर पूरा करें या फिर फालतू के प्रॉमिसेस न करें और किसी तरह का वाद विवाद और लड़ाई आप महिलाओं से न करें तो आपका शुक्र आपको जरूर अच्छे फल देगा। मकर राशि, मकर राशि वाले शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की पूजा करना शुरू करें। यदि आपका स्वास्थ्य सही है तो उपवास भी करें, यानी फ्राइडे का व्रत भी आप करें, फास्ट भी आप रखें, तो बहुत अच्छे फल शुक्र आपको देता है। और मां लक्ष्मी की पूजा विधि विधान से करें, अगर संभव हो पाए तो शाम के समय शुक्रवार के दिन मकर राशि वाले लोग छोटी सी, थोड़ी सी, ज़्यादा भी नहीं, थोड़ी सी खीर ज़रूर बना लिया करें। उस खीर में से जरा सा भोग मां लक्ष्मी को अपने घर पर लगा दें, बाकी प्रसाद के रूप में सब लोग घर में ग्रहण कर सकते हैं, बाहर चाहें तो बाहर भी बांट सकते हैं। वो करना आप शुरू करें तो ज़रूर आपका शुक्र आपको अच्छे फल देगा, मकर राशि वालों के लिए स्पेशली। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जो महिला को मंदिर जाकर सफेद रंग की मिठाई, आप कोई भी मिठाई दान करना शुरू करें किसी ब्राह्मण महिला को। अगर आप चाहें तो सफेद वस्त्र भी किसी ब्राह्मण महिला को, कोई भी सफेद वस्त्र, कोई भी सफेद पहनने की चीज आप उनको दान कर सकते हैं, तो भी मीन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा होता है और उनका जीवन सुखमय हो जाता है। बहुत बहुत आभार आप सभी का। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook page लाइक और फॉलो जरूर कर लें। हर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।